नमस्कार मैं राज महोंतिवाडी आप देख रहे हैं बिहारी विज बिहार हेल्थ डिपार्टमेंट ने 6 जुलाई यानि आज के कोरोना संक्रमन का पहला अपडेट जारी किया है बिहार हेल्थ डिपार्टमेंट द्वारा जाड़ी किये गए आकरों के अनुशार बिहार में आज कोरोना के 276 नए मामले सामने आए हैं कोरोना संक्रमन के इन 276 नए मरीजों के साथ बिहार में कोरोना का आकरा 12,140 पर पहुँच गया है यानि बिहार में कोरोना का चैन अभी ब्रेक होता नजर नहीं आ रहा है जाज की रप्तार बढ़ने के साथ ही COVID-19 के मामले भी लगतार बढ़ते जा रहे हैं अगर बिहार में recovery rate की बात करें तो वो लगभग 73% के आसपा से बिहार की राजदानी पटना में कोरोना काहर काफी ज्यादा गंभीर हो गया है आज आए कोरोना के 276 नए मामलों में से 55 मामले केवल पटना से आए हैं पटना में कोरोना का आकरा लगभग 1100 पहुँच किया है इसके अलावे सभी जो बिहार के 30 जीलों में से 276 नए मरीज मिले हैं। से 7, नलंदा से 15, नवादा से 4, पटना 55, पुर्निया से 3, रोता से 6, सहर्षा से 3, समस्तिपूर से 4, सारन से 5, सीवर से 2, सितमडी से 1, सिवान से 8, सुपावल से 10, और वेस्ट चंपारन से 13 नए के सामले आए हैं। कोरोना के मरीजों के लिए कई जगहों पर आइसोलेशन सेंटर्स का निर्वान किया गया है। इसको लेकर जीला परशासन द्वारा आइसोलेशन सेंटर्स की सूची और वहां रहने के लिए मरीजों की छमता निर्धारित की गई है। साथ ही बेडों की संख्या को भी बढ़ाया गया है। सबसे ज्यादा 447 बेड की विवस्ता NMCH में हैं। दूसरे नमबर पर है ESI बेटा 304 बेड तीसरे नमबर पर है डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन एंड ट्रेनिंग सेंटर मसौडी और विक्रम दोनों जगहों पर 250-250 बेड हैं। इसके बाद है दीप नराइन इस्टिटूट से एक पूरा जहां 244 बेड हैं। पटना PMCH में 192 बेड एंस पटना में 165 बेड की विवस्ता की गई है। पाटली पुत्रा स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स में 100 बेड है। पाटली पुत्रा अशोका पटना में 85 बेड सब्डिविजनल होस्पिटल दानापुर में 24 बेड सब्डिविजनल होस्पिटल मसौडी और बाड में 30-30 बेड का इसोलेशन सेंटर्स हैं। बिहार से जुड़ी सभी अपडेट्स के लिए देखते रहे हैं बिहारी नियूज धन्यवाद।